Hello guys, welcome back to tech FC. यार क्या आप लोग जानते हो इस दुनिया में ना 5.3 बिलियन मोबाइल यूजर्स हैं, जिनमें से एक आप हो और एक हम भी हैं यार, और क्या। और इतने सारे smartphone brands हैं जिनमें से कौन सा फोन आपके लिए परफेक्ट रहेगा ये चूज करने में आज हम आपकी मदद करने वाले हैं। तो आज की इस video में हम लेकर आए हैं 15,000 के अंदर वाले कुछ अमेजिंग smartphones जो कि आपके लिए एक सही smartphone चूज करने में जरूर मदद करेंगे। दोस्तों एक smartphone में सबसे ज्यादा जरूरी क्या होता है बताइए? सिंपल है यार, उसका डिस्प्ले। क्योंकि आपने तो सुना ही होगा ना कि जो दिखता है वही बिकता है। आजकल तो सभी smartphones में एमोलेड डिस्प्लेज ही आते हैं और आपने फ्रेम रेट के बारे में तो सुना ही होगा, जैसे 60 हर्ट्ज, 90 हर्ट्ज, जो ये डिसाइड करता है कि आपके फोन में एनिमेशन कितना फास्ट और कितना स्मूथ होगा। देखिए डिस्प्ले के बाद जो दूसरी चीज आती है ना वो है कैमरा, क्योंकि आजकल लोग शीशे से ज्यादा कैमरे में अपना चेहरा देखना पसंद करते हैं और सेल्फी तो भैया उनकी फेवरेट चीज है, सही कहा ना मैंने। और तीसरी चीज है परफॉर्मेंस, जो कि 15,000 के अंदर आने वाले फोन में तगड़ी परफॉर्मेंस ढूंढना थोड़ा मुश्किल है यार। 15,000 भी तो दे रहे हो, ये भी देखो, है ना। लेकिन हम आपके लिए बेस्ट ढूंढ के लाए हैं। सो दोस्तों इस video में हम आपके हर डाउट्स को क्लियर करेंगे। इन सभी एस्पेक्ट्स को देखते हुए शुरू करते हैं हमारे पहले smartphone से, जिसका नाम है Realme Narzo 50। सो दोस्तों इस smartphone की बेस्ट हाईलाइट है 33 वॉट का fast charging and MediaTek Helio G96 processor. Screen size है इसका 6.6 इंचेस IPS LED display है, जो कि 120 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट सपोर्ट करता है। और आपको बता दूं, आपको इस फोन में मिल जाएगा एक 50 मेगापिक्सल बैक कैमरा और 2 मेगापिक्सल मैक्रो लेंस एंड 2 मेगापिक्सल डेप्थ सेंसर। और ये फोन 1080p पर 30 FPS से 120 FPS तक की वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकता है। दोस्तों लुक्स की बात करें तो इस फोन में आपको फ्रंट में एक पंच होल नॉच देखने को मिलता है। बैक साइड प्लास्टिक का बना हुआ है, सिंपल है। साथ ही इसमें आपको दो colours speed blue and speed black देखने को मिलेगा। अब ये कलर में स्पीड क्या है वो आप इसके बैक को देखे अंदाजा लगा सकते हो। सो दोस्तों इस फोन की प्राइस की बात करें तो वो है 12,990 और मेरे अकॉर्डिंग ये प्राइस इस स्पेसिफिकेशन के अकॉर्डिंग वर्थ है यार, और क्या, क्योंकि आपको एक तगड़ा प्रोसेसर और 120 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट मिल रहा है यार, जो कि बहुत ही सही है सही में, और गेमिंग एक्सपीरियंस को काफी इनहेंस कर देगा ये। लेकिन दोस्तों यहाँ पे एक चीज और है, बैटरी, जो कि मुझे थोड़ी सी कम लग रही है, यानी कि ओनली 5000 mAh। इस लिस्ट में दूसरे फोन है जिनकी बैटरी पता है कितनी है, 6000 mAh तक। पर हाँ 50 मेगापिक्सल कैमरा इंप्रेसिव है, नेचुरल कंडीशन में आप अच्छी फोटोज खींच सकते हो और इंडोर लाइटिंग में डिसेंट पिक्चर्स आ ही जाएंगी। Our next smartphone Redmi 10 Prime। So दोस्तों बेसिक फीचर्स इस फोन में तो सिंपल है, जैसे कि 50 मेगापिक्सल कैमरा है, 8 मेगापिक्सल अल्ट्रा वाइड कैमरा है, 2 मेगापिक्सल मैक्रो कैमरा है एंड 2 मेगापिक्सल फॉर डेप्थ। साथ ही आपको इस फोन में देखने को मिलेगा कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 3 एंड इसके दो variants 4 GB RAM and 6 GB RAM variant मिलेगा आपको। और इस फोन की बैटरी 6000 mAh की है, जो कि 18 वॉट के फास्ट चार्जिंग को सपोर्ट करता है। दोस्तों, पिछले फोन से कंपैरिजन करें तो इसकी बैटरी ज्यादा है, अल्ट्रा वाइड कैमरा इसमें दिया हुआ है जो कि Realme Narzo 50 में नहीं दिया हुआ था। प्रोसेसर की बात भी कर लेते हैं यार, तो इसमें आपको मिलता है MediaTek Helio G88, जो कि बैटरी एफिशिएंसी में G96 जितना ही अच्छा है, लेकिन G96 इससे गेमिंग परफॉर्मेंस एंड CPU में थोड़ा सा बेटर है। इस फोन का डिजाइन देखने में काफी स्टाइलिश लगता है, लेकिन बैक साइड में जो कैमरा बम दिया हुआ ना यार, सही बताऊं वो जरूरत से ज्यादा ही बड़ा दिया हुआ है। और फ्रंट में एक जो पंच होल कैमरा है वो भी ठीक है, अच्छा है। कलर साफ हो तो इसमें आपको मिलेगा astral white, bifrost blue and phantom black. Price की बात की जाए तो Redmi 10 Prime आपको पड़ेगा बारह हजार पांच सौ रुपए का, जो कि मुझे कैमरा एंड बैटरी दोनों को देखते हुए ना बहुत ही सही लग रहा है। इस प्राइस में वर्थ है यार, और क्या। So smartphone number three Realme 9i। Realme का डिजाइन ना थोड़ा बहुत मुझे वन प्लस नॉर्ड 2 से इंस्पायर्ड लगता है, आप क्या बोलते हो कमेंट करके बताना। एंड अगर इसके स्पेसिफिकेशन की बात करें तो इस फोन में भी आपको एक 50 मेगापिक्सल का मेन कैमरा देखने को मिलता है और इसके अलावा 2 मेगापिक्सल मैक्रो एंड 2 मेगापिक्सल डेप्थ कैमरा इसमें अवेलेबल है। यस, डिस्प्ले की बात की जाए दोस्तों तो इसमें dragon trail pro glass protection दिया गया है, जो कि 90 हर्ट्ज के रिफ्रेश रेट के साथ में आता है। अगर हम इस फोन के प्राइस की बात करें तो 11 से बारह हजार की होती है, तो फिर भी मैं आपको ये रिकमेंड करता हूं, लेकिन अगर फ्यूचर में इसकी प्राइस कम होती है तो आप इसे जरूर खरीदने की सोच सकते हैं। दोस्तों, डिजाइन के मामले में ना इस फोन में एडवांटेज है, क्योंकि इसका डिजाइन काफी मिनिमल है और साइज को देखते हुए आपके हाथों में पकड़ने में भी काफी कंफर्टेबल रहेगा। दोस्तों, अब मैं आपके सामने पेश करने वाला हूं Tecno पोवा नियो, जो कि अगेन पंद्रह हजार के अंदर आने वाला smartphone है। एंड गाइस, इस smartphone की खास बात यह है कि इसमें आपको 6000 mAh की बड़ी बैटरी मिलेगी एंड 18 वॉट का फास्ट चार्जिंग सपोर्ट मिलेगा। लेकिन इसके जो बाकी फीचर्स है ना, जैसे कि कैमरा हो गया जो कि 13 मेगापिक्सल का है और फ्रंट में आपको एक 8 मेगापिक्सल का कैमरा मिलेगा, ये दोनों चीजें ना यार थोड़ा सा मुझे डिसअपॉइंट करती हैं सीरियसली। एंड इस फोन में 1080p पर 30 FPS तक की वीडियो रिकॉर्डिंग सपोर्टेड है। प्रोसेसर की बात भी कर लेते हैं तो प्रोसेसर आपको इसमें मिलेगा MediaTek Helio G25, जो कि इस रेंज में एक डिसेंट प्रोसेसर है। इस फोन में आपको एक प्लास्टिक बैक कवर मिलता है और ये फोन स्प्लैश रेजिस्टेंट भी है। इस फोन का साइज बड़ा है यार, देखो ना, ये 6.8 इंचेस का है यार, काफी बड़ा है। और इसमें आपको 4GB and 6GB variants available हैं। अगर आपको ये फोन सेल में मिल रहा हो ना तो आप इसे परचेज कर सकते हैं, क्योंकि इसकी प्राइस लगभग तेरह हजार रुपए पड़ जाएगी। इसमें आपको कलर्स मिलते हैं obsidian and Greek blue. So guys, moving to our final smartphone, Xiaomi Poco M4 5G।
जो कि yellow, power black and cool blue colour में अवेलेबल है। गाइस, ये phone IP553 dust and splash resistant है और साथ में इसमें गोरिल्ला ग्लास 3 का प्रोटेक्शन भी आपको देखने को मिलेगा, यानी स्क्रीन तो यार सही है, आपकी प्रोटेक्टेड है, है ना। कैमरा की बात करें तो इसमें आपको 50 मेगापिक्सल का वाइड कैमरा, 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड कैमरा आपको देखने को मिलेगा और मैक्सिमम ये 60 FPS तक का वीडियो रिकॉर्ड कर सकता है। स्पीकर में आपको स्टीरियो स्पीकर देखने को मिलता है और USB type C charging port इस फोन में दिया हुआ है। बैटरी की बात करें तो यहाँ पे थोड़ा सा कम है, लेकिन इतनी भी कम नहीं है यार, 5000 एमएएच की बैटरी है और साथ में 33 वॉट की फास्ट चार्जिंग सपोर्टेड है, जो कि 100% चार्ज होने में ओनली 59 मिनट्स का टाइम लेती है, यानी कि लगभग एक घंटे में आपका ये भर देगा पूरा मोबाइल। यस, अब हम बात कर लेते हैं प्रोसेसर की। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि इस फोन में मीडियाटेक डायमेंसिटी 8105G का प्रोसेसर है, जो कि हीलियो G96, ये वही प्रोसेसर है जिसे हमने नार्जो 50 में देखा था। उसके कंपैरिजन में ये प्रोसेसर सीपीयू, गेमिंग सभी एस्पेक्ट्स में तगड़ा है यार, और बैटरी लाइफ में तो बहुत ही ज्यादा जबरदस्त है। अगर इस फोन में कुछ फीचर्स पिछले फोन से कम भी हो, लेकिन प्रोसेसर उन सभी को कंपनसेट कर देता है एंड इसकी प्राइस थोड़ी सी ज्यादा है। ये फोन आपको एग्जैक्टली 15,000 का पड़ेगा, जो कि four GB RAM and sixty four GB variant में आता है। गाइस, इस वीडियो में हमने आपको बताए हैं 5 smartphones और सभी में कुछ ना कुछ अच्छे फीचर्स हैं, तो कुछ कमियां भी हैं, सिंपल सी बात है, कोई तो परफेक्ट होता नहीं है, लेकिन आपको क्या चाहिए ये आप देखो, सिंपल सी बात है। अब आप जिस भी पर्सपेक्टिव से एक नए smartphone की खोज कर रहे हो उसके अकॉर्डिंग आप इनमें से एक फोन चूज कर सकते हो। अगर आपको इस वीडियो में बताई गई इंफॉर्मेशन से फायदा हुआ हो तो वीडियो को लाइक जरूर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। और मिलते हैं आपसे ऐसे ही अमेजिंग वीडियोस के साथ। Thanks for watching and subscribe to tech FC. Bye bye.